नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि oli ने आपकी N T S E जैसे राष्ट्रीय प्रतियोगिता में आपकी सहायता करने का बीड़ा उठाया है। इन्हीं में इन्हीं वीडियो सीरीज की अगली वीडियो हम गणितीय प्रतीकों का प्रतिस्थापन या Substitution of Mathematical Symbols, इन पर कुछ प्रश्न करने जा रहे हैं। दोस्तों, ऐसे प्रश्न वैसे तो बहुत ही आसान होते हैं, परंतु आपको अपने दिमाग को एक जगह लगाना होता है, उसे स्थिर करना होता है, वरना आप छोटी सी गलती से आपका पूरा प्रश्न गलत हो सकता है। तो इन तरह के प्रश्नों में आपको धैर्य की आवश्यकता है। तो आइए शुरू करते हैं एक आसान से प्रश्न के साथ। यदि जोड़ का अर्थ गुणा हो, घटाने का अर्थ भाग देना हो, गुणे का अर्थ घटाना हो तथा भाग देने का अर्थ जोड़ना हो, तो सोलह भाग छियानवे minus चार गुणे तीन जोड़ छह क्या होगा? विकल्प हमारे सामने हैं। दोस्तों, इन तरह के प्रश्न जो होते हैं वह हल करने बहुत ही आसान होते हैं, बस आपको कंफ्यूज नहीं होना है। यानी आपको हर एक जो भी आपका गणितीय सिंबल यानी प्रतीक है उसका मतलब अच्छे से निकालना है। जैसे मैंने प्रश्न को जैसे था वैसे ही लिख दिया है। अब यहाँ पे यदि आप गौर से देखें तो भाग का अर्थ जोड़ है, घटाने का अर्थ भाग है, गुणे का अर्थ घटाना है और जोड़ का अर्थ गुणा है। तो मैंने कुछ भी नहीं किया है, मैंने प्रश्न जैसे का तैसा लिखा। उसके बाद मैंने जो भी गणितीय प्रतीक जिस चीज का उनका मतलब है मैंने उनसे उनको रिप्लेस किया है, यानी उनके जगह पे दूसरे symbols लिखे हैं। तो दोस्तों, हमारा प्रश्न जो है वह सोलह जोड़ छियानवे भाग चार minus तीन गुणे छः हो गया है। अब दोस्तों, आप बोर्ड मास का रूल तो जानते ही हैं, तो इसको हमें बोर्ड मास के रूल पे सॉल्व करना है। बोर्ड मास का रूल होता है कि पहले यदि आपका कोई ब्रैकेट है यानी कोष्ठ है तो आपको उसके अंदर की चीज हल करनी है, उसके बाद भाग, उसके बाद गुणा, उसके बाद जोड़ और उसके बाद घटाव आता है। आशा है कि आपको बोर्ड मास का रूल पता होगा। और दोस्तों, तो फिर इस हिसाब से यदि हम हल करें तो पहले हम भाग को हल करेंगे तो सोलह जोड़ चौबीस minus तीन गुणे छः, जो कि हमारा उत्तर जो है वह बाईस आ जाएगा। तो हमारा सही उत्तर बी अर्थात बाईस है।
यह हमारा दूसरा प्रश्न है। यदि जोड़ का अर्थ गुणा है, घटाने का अर्थ भाग है और गुणे का अर्थ घटाना है तथा भाग देने का अर्थ जोड़ है, तो दस जोड़ छः minus पंद्रह गुने पाँच भाग पाँच क्या होगा? विकल्प हमारे सामने है। दोस्तों, यदि आप, मतलब आपको पेपर मिले तो ये जो होता है ये बहुत ज़्यादा आपको ऐसे थोड़ी सोच में डाल देता है, क्योंकि हमें आदत होती है कि ऐसे जोड़ दिख रहा है तो हमें जोड़ना ही है, पर यहाँ पे आपकी दिमागी स्थिति ऐसी होती है कि आपको जोड़ दिख रहा है तो आप उसे जोड़ देते हैं। इसलिए बेहतर होगा कि आप जैसा प्रश्न दिख रहा है पहले प्रश्न वैसे रफ वर्क में आप उतार लें, उसके बाद सिंबल को धीरे धीरे एक एक करके रिप्लेस करते जाएं, यानी उसके जगह पे वो symbols रखते जाएं जो इस प्रश्न के हिसाब से हैं। जैसे दस जोड़ छः minus पंद्रह गुने पाँच भाग पाँच, मैंने प्रश्न वैसे का वैसा लिख लिया। अब मैंने प्रश्न से देखा कि जोड़ का मतलब गुणा होता है तो मैंने plus के जगह पे गुणा लिख दिया। फिर मैंने प्रश्न से देखा कि minus का अर्थ भाग देना होता है तो मैंने भाग लिख दिया। फिर मैंने प्रश्न से देखा गुणे का अर्थ माइ, minus होता है तो minus और भाग का अर्थ जोड़ होता है तो जोड़। तो हमारा जो अब प्रश्न है जो आपको आ, लाल रंग में दिख रहा होगा, दस गुने छः भाग पंद्रह minus पाँच जोड़ पाँच। दोस्तों, अब यह वैसा क्वेश्चन हो गया है कि आप इसको बोर्ड मास के तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। बोर्ड मास का रूल मैं आपको दोबारा दोहरा देती हूँ। सबसे पहले आपको कोष्ठ सॉल्व करना होता है, उसके बाद भाग, उसके बाद गुणा, उसके बाद जोड़ और आखिर में घटाओ। तो दोस्तों दस गुणे दो बटे पाँच minus पाँच जोड़ पाँच, हमारा उत्तर जो है वह चार आ जाएगा। तो हमारा सही उत्तर बी अर्थात चार है। आइए एक और प्रश्न हल करते हैं। यदि इसे आप प्रतिशत का चिन्ह समझ सकते हैं, ऐसे तो इसके और भी मतलब होते हैं, परंतु आप यहाँ पर बस इसे एक गणितीय प्रतीक समझें। यदि प्रतिशत का चिन्ह का अर्थ गुणा, गुणे का अर्थ भाग देना, जोड़ का अर्थ घटाना तथा भाग देने का अर्थ जोड़ना हो तो दो सौ पंद्रह गुने पाँच जोड़ दस, फिर से यहाँ पे प्रतिशत का चिन्ह, इसे आप कोई भी ऐसे गणितीय प्रतीक माने, भाग तीन क्या होगा? ये हमारे विकल्प हैं। तो हल करने का तरीका वही होगा, हम पहले प्रश्न लिख लेंगे, उसके बाद जो गणितीय प्रतीक हैं उनको एक के बाद एक ऐसे चेंज यानी अदला बदली करेंगे। तो ऐसे गुणे का अर्थ भाग देना होता है तो दो सौ पंद्रह भाग पाँच, जोड़ का अर्थ घटाना तो minus दस, प्रतिशत का चिन्ह का यहाँ पर मतलब ऐसे गुणा करना है तो गुणे तीन और भाग का जोड़ना यानी जोड़ तीन। तो दोस्तों ये जो आपको लाल रंग में दिख रहा है, या आप ऐसे क्वेश्चन को अगर आप इस फॉर्म में लेके आते हैं, मतलब आप लिखें इस चीज़ को, क्योंकि यदि आप सोचेंगे कि ऐसे हम डायरेक्ट ऐसे सोच के प्रश्न हल कर ले तो हो सकता है आप गलती कर सकते हैं। तो आप इस चीज़ को लिख लें पेपर में, फिर आपके लिए नॉर्मल सा प्रश्न बन जाएगा, बहुत आसान सा, बोर्ड मास के रूल पे। तो पहले भाग हल करेंगे, फिर गुणे और फिर जोड़, उस हिसाब से हमारा उत्तर जो है वह सोलह आ जाएगा। तो हमारा सही उत्तर बी सोलह है। दोस्तों आप वीडियो को पॉज करके आप खुद से इसे हल करके देखें और फिर मेरा उत्तर और अपना उत्तर मिलाएं कि यदि आपका यह उत्तर आ रहा है यानी आप ऐसे प्रश्न करना सीख रहे हैं। यदि वर्गमूल, जिसे हम स्क्वायर रूट भी कहते हैं, उसका अर्थ वर्ग हो, गुणे का अर्थ जोड़ हो, घटाने का अर्थ गुणा करना हो तथा जोड़ का अर्थ भाग देना हो, तो वर्गमूल बीस जोड़ पच्चीस गुने पाँच minus तीन क्या होगा? यह हमारे विकल्प हैं। प्रश्न को जैसे का तैसा लिख दीजिए। और वर्ग का अर्थ क्या होता है? स्क्वायर करना, यानी उस नंबर को ऐसे अपने से एक और बार गुणा करना। तो वर्गमूल बीस जो होगा वो बीस गुने बीस, यहाँ पे प्रश्न के हिसाब से इसका यह मतलब निकलेगा। जोड़ का अर्थ भाग देना, तो भाग पच्चीस जोड़ पांच गुणे तीन। अब आप इसको हल करेंगे तो बीस गुने चार बटे पांच जोड़ पांच गुने तीन इकतीस। तो हमारा सही उत्तर जो है वह बी यानी इकतीस आ जाएगा। दोस्तों मेरी आपसे एक प्रार्थना है कि यदि आपको वीडियो ऐसे देख के लग रहा है कि बहुत आसान प्रश्न हो जाएगा तो प्लीज़ ऐसा मत सोचिए और आप क्वेश्चंस लेके ऐसे खुद से प्रैक्टिस कीजिए और टाइम देखिए, क्योंकि ntse में ऐसे आपको एक प्रश्न यदि आपके एक मिनट में सॉल्व हो रहे हैं, मतलब आपको ऐसे टाइम को भी देखना होता है। तो आप ऐसे प्रश्न वीडियो से उठाकर खुद से सॉल्व करिए और फिर देखिए कि मेरा और आपका उत्तर सेम है यानी मैच हो रहा है या नहीं। एक और प्रश्न, यदि जोड़ का अर्थ गुणा हो, घटाने का अर्थ भाग देना हो, गुणे का अर्थ घटाना हो तथा भाग देने का जोड़ हो, तो नौ जोड़ आठ भाग आठ minus चार गुने नौ क्या होगा? विकल्प हमारे सामने है, आइए इसे हल करते हैं। तो प्रश्न को वैसा लिख दिया, फिर प्रश्न को गणितीय प्रतीक के अदला बदली करने के बाद लिखा, यानी जिसका जो मतलब है वह लिख दिया। फिर जो आपको लाल रंग से दिख रहा है वह हमारा नॉर्मल सा जो गणित का प्रश्न होता है वह है नौ गुने आठ जोड़ आठ भाग चार minus नौ। यह हल करने पे आपको पैंसठ आएगा। तो हमारा सही उत्तर जो होगा वह सी पैंसठ होगा।
यह एक और प्रश्न है, यह हमारे विकल्प हैं। तो मैंने प्रश्न को जैसे का तैसा लिखा, फिर गणितीय प्रतीक की अदला बदली की और हमारा उत्तर जो है वह सैंतीस आ गया। दोस्तों, यह प्रश्न आप खुद से करके देखिए कि आपका उत्तर सैंतीस आ रहा है या नहीं। दोस्तों, जैसा कि मैंने वीडियो में कहा है कि ऐसे ये प्रश्न तो आसान होते हैं और यह आपको ऐसे आता है हल करना, परंतु आप ऐसे जल्दीबाजी में या फिर परीक्षा का जो माहौल होता है उसमें आप गड़बड़ी करते हैं। तो मेरी आपको यह राय है कि आप ऐसे प्रश्न को लिखें और फिर ऐसे गणितीय प्रतीकों की अदला बदली करें प्रश्न पढ़ के, इससे आप कभी गलत नहीं होंगे और फिर आपका प्रश्न जो है वह नॉर्मल गणित का प्रश्न बन जाएगा जो आप ऐसे बहुत पहले कक्षा से सॉल्व करते आ रहे हैं। तो धन्यवाद दोस्तों, आशा करती हूँ कि आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला होगा और इस उम्मीद के साथ आपसे विदा लेती हूँ कि oli को आपका समर्थन मिलता रहेगा।